Hello everyone, welcome back to home tutor. आज की वीडियो में हम देखेंगे क्लास सिक्स के संस्कृत विषय के चैप्टर नाइन का exercise यानी कि अभ्यास कार्य। इस चैप्टर को हम पढ़ चुके हैं, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो पहले आप उस वीडियो को देख लें। और आज हम करेंगे अभ्यास कार्य। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में सब्सक्राइब करें चैनल Home Tutor को। तो यहाँ पर अभ्यास कार्य का पहला प्रश्न है, उच्चारणम कुरुत। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनका कि उच्चारण करना है, तो चलिए इसे देखते हैं। अहम, आवाम, वयम, माम, आवाम, अस्मान, मम, आवयोः, अस्माकम, त्वम, युवाम, यूयम, त्वाम, युवाम, युष्मान, तव, युवयोः, युष्माकम। अगला प्रश्न है, निर्देशानुसारम परिवर्तनम कुरुत। दिए गए निर्देश के अनुसार परिवर्तन करें। यहाँ पर हमें कुछ वाक्य दिए गए हैं और कोष्ठक में कुछ निर्देश हैं जिसके अनुसार इन वाक्यों में परिवर्तन करना है। उदाहरण यहाँ पर एक दिया हुआ है, अहम क्रीडामि। इस वाक्य को बदलना है बहुवचन में, तो अहम की जगह पर हो जाएगा वयम। अहम एक वचन, आवाम द्विवचन और वयम बहुवचन। तो कर्ता के अनुसार ही क्रिया चलती है। यहाँ पर अहम का बहुवचन हो जाएगा वयम और इसी तरीके से क्रिया का बहुवचन हो जाएगा क्रीडामः। क्रीडामि, क्रीडावः, क्रीडामः, बहुवचन में हो जाएगा क्रीडामः। इसी तरीके से अगला है अहम नृत्यामि, तो इसे बदलना है बहुवचन में। अहम का बहुवचन हो जाएगा वयम, नृत्यामि का बहुवचन हो जाएगा नृत्यामः। अगला है त्वम पठसि, इसे बदलना है बहुवचन में, तो त्वम का बहुवचन हो जाएगा यूयम और पठसि का बहुवचन हो जाएगा पठत, यूयम पठत। युवाम गच्छथा, इसे बदलना है एक वचन में, तो युवाम का एक वचन हो जाएगा त्वम और गच्छथा का एक वचन हो जाएगा गच्छसि, त्वम गच्छसि। अस्माकं पुस्तकानि, इसे बदलना है एक वचन में, अस्माकं का एक वचन हो जाएगा मम और पुस्तकानि का हो जाएगा पुस्तकम, मम पुस्तकम। फिर है तव गृहम, इसे बदलना है द्विवचन में, तो तव का द्विवचन हो जाएगा युवयोः और गृहम का हो जाएगा गृहे, युवयोः गृहे। प्रश्न नंबर तीन है, कोष्ठकात् उचितम शब्दम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठक से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो।
तो यहाँ पर क्या है, क्रिया शब्द दिए गए हैं, इसी के अनुसार हमें उचित कर्ता शब्द कोष्ठक से चुन करके लिखने हैं। पहला है पठामि। तो पठामि क्या है, उत्तम पुरुष का एक वचन है, हमें कर्ता भी एक वचन का चुनना है। यहाँ पर दिया गया है वयम अहम। तो वयम क्या है, ये बहुवचन है, अहम एक वचन होगा, यहाँ पर उचित शब्द हो जाएगा अहम और वाक्य बन जाएगा अहम पठामि। इसी तरीके से यहाँ पर है गच्छथः और कोष्टक में दिया हुआ है युवाम यूयम। तो गच्छथा क्या है, ये द्विवचन की क्रिया है, हमारा कर्ता भी हो जाएगा द्विवचन का, यहाँ पर उचित शब्द होगा युवाम, युवाम गच्छथः। फिर है एतत् पुस्तकम, यहाँ पर हो जाएगा मम, एतत् मम पुस्तकम, यह मेरी पुस्तक है। फिर है क्रीडन कानि, यहाँ पर है युष्मान युष्माकम, उचित शब्द हो जाएगा युष्माकम। तो ये वाक्य हो जाएगा युष्माकम क्रीडन कानि, तुम्हारे खिलौने। फिर है छात्रे स्वः, तो यहाँ पर हो जाएगा आवाम, आवाम छात्रे स्वः। अगला प्रश्न है अधोलिखितानि पदानि आधृत्य सार्थकानि वाक्यानि रचयत। यहाँ पर हमें कॉलम में कुछ शब्द दिए हैं, इनसे जो है वाक्य की रचना करनी है। तो पहले वाले कॉलम में दिया गया है कर्ता शब्द, दूसरे वाले कॉलम में है कर्म और तीसरे वाले कॉलम में है क्रिया। तो इसको देखना है कि किस तरीके से यहाँ पर हम वाक्य की रचना कर सकते हैं। जैसे कि पहला यहाँ पर है यूयम, तो यूयम क्या है, ये बहुवचन है, इसके साथ में हम क्रिया भी बहुवचन की लेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर हमें यूयम के साथ क्या मिल जाएगा, नंस्यथ, ये जो है बहुवचन की क्रिया है। यूयम यानी कि तुम सब, नंस्यथ का अर्थ होता है नमस्कार करोगे। किसे नमस्कार करोगे, यहाँ पर देखते हैं लेखम लेख को, शिक्षिकाम शिक्षिका को, तो यहाँ पर उचित हो जाएगा शिक्षिकाम। तो इस तरीके से ये वाक्य बनेगा यूयम शिक्षिकाम नंस्यथ। अगला है वयम। वयम क्या है, ये भी बहुवचन का कर्ता है, तो इसके लिए हमें बहुवचन की क्रिया चुननी होगी। यहाँ पर हो जाएगा रचयामः, रचयामः यानी कि बनाएंगे, तो क्या चीज बनाएंगे, यहाँ पर हो जाएगा चित्राणि, वयम चित्राणि रचयामः। फिर है युवाम। युवाम क्या है, ये द्विवचन का कर्ता है, इसके लिए हमें द्विवचन की क्रिया चुननी होगी। तो यहाँ पर हो जाएगा कथिष्यथः, युवाम यानी कि तुम दोनों, कथिष्यतः यानी कि कहोगे, क्या कहोगे, तो यहाँ पर हो जाएगा कथाम, युवाम कथाम कथिष्यथः।
फिर है अहम, ये एक वचन का कर्ता है, इसके लिए हम क्रिया चुनेंगे एक वचन की, तो यहाँ पर हो जाएगा पश्यामि। अहम यानी कि मैं, पश्यामि यानी कि देखता हूँ। क्या देखता हूँ? तो यहाँ पर हो जाएगा दूरदर्शनम यानी कि टीवी। अहम दूरदर्शनम पश्यामि, मैं टीवी देखता हूँ। अगला है त्वम, ये एक वचन का कर्ता है, इसके साथ में क्रिया एक वचन की लेंगे तो ये हो जाएगा लेखस्यसि। त्वम यानी कि तुम, लेखस्यसि यानी कि लिखोगे। क्या लिखोगे? लेखम। त्वम लेखम लेखस्यसि। फिर है आवाम, ये द्विवचन का कर्ता है, आवाम यानी कि हम दोनों, और यहाँ पर हम चुनेंगे दो वचन की क्रिया, तो यहाँ पर हो जाएगा पठिष्यावः, हम दोनों पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? यहाँ पर हम ले लेंगे पुस्तकम, आवाम पुस्तकम पठिष्यावः। अगला प्रश्न है, उचित पदैः वाक्य निर्माणम कुरुत। उचित पद से वाक्य निर्माण कीजिए। यहाँ पर हमें कुछ विकल्प दिए गए हैं, मम, तव, आवयोः, युवयोः, अस्माकम, युष्माकम। तो यहाँ से उचित पद चुनना है और नीचे जो रिक्त स्थान दिए हैं उनमें भर के इन वाक्यों को पूरा करना है। जैसे कि पहला है एतत् गृहम, एतत् यानी कि यह, गृहम यानी कि घर, तो यहाँ पर हो जाएगा मम, मम यानी कि मेरा, यह मेरा घर है, एतत् मम गृहम। अगला है मैत्री दृढ़ा, तो यहाँ पर हो जाएगा आवयो, आवयोः मैत्री दृढ़ा, हमारी मित्रता पक्की है। अगला है एषः विद्यालयः, यह विद्यालय है, तो किसका है? यहाँ पर हो जाएगा तव, एषः तव विद्यालयः, यह तुम्हारा विद्यालय है। फिर है एषा अध्यापिका, यह अध्यापिका है, किसकी है? यहाँ पर हो जाएगा युवयोः, एषा युवयोः अध्यापिका। फिर है भारतम देशः, भारत देश है, यहाँ पर हो जाएगा अस्माकम, भारतम अस्माकम देशः। फिर है एतानि पुस्तकानि, ये पुस्तकें हैं, किसकी हैं? यहाँ पर हो जाएगा युष्माकम, एतानि युष्माकम पुस्तकानि, ये तुम्हारी पुस्तकें हैं। अगला प्रश्न है वाक्यानि रचयत, वाक्य की रचना कीजिए। अब यहाँ पर बहुत सारे वाक्य दिए हैं जिसमें से कुछ एक वचन लिखा हुआ है, द्विवचन और बहुवचन लिखना है, कुछ में द्विवचन लिखा है तो उनका एक वचन बहुवचन लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पर पहला है त्वम लेखम लेखिष्यसि, तो त्वम का द्विवचन बनाएंगे तो ये हो जाएगा युवाम, और लेखम का द्विवचन हो जाएगा लेखव, और लेखस्यसि का द्विवचन हो जाएगा लेखिष्यथः, युवाम लेखव लिखस्यथः।
फिर बहुवचन में हो जाएगा यूयम लेखान लिखस्यथ। इसी तरीके से यहाँ पर द्विवचन दिया हुआ है आवाम वस्त्रे धारिष्यावः, तो आवाम का एक वचन होगा अहम, वस्त्रे का हो जाएगा वस्त्रम और धारिष्यावः का हो जाएगा धारिष्यामि। अहम वस्त्रम धारिष्यामि और बहुवचन में हो जाएगा वयम वस्त्राणि धारिष्यामः। इसी तरीके से यहाँ पर एक वचन में है अहम पुस्तकम पठिष्यामि, तो यहाँ हो जाएगा आवाम पुस्तके पठिष्यावः और बहुवचन में हो जाएगा वयम पुस्तकानि पठिष्यामः। फिर यहाँ पर द्विवचन दिया है ते फले खादिष्यथ, तो यहाँ पर हो जाएगा सा फलम खादिष्यति और बहुवचन में हो जाएगा ताः फलानि खादिष्यन्ति। यहाँ पर एक वचन में है मम गृहम सुंदरम, तो द्विवचन में हो जाएगा आवयोः गृहे सुंदरे और बहुवचन में हो जाएगा अस्माकं गृहाणि सुंदराणि। अगला यहाँ पर बहुवचन दिया हुआ है यूयम गमिष्यथ, तो एक वचन में हो जाएगा त्वम गमिष्यसि, द्विवचन में हो जाएगा युवाम गमिष्यथः। अगला प्रश्न है एक वचन पदस्य बहुवचन पदम, बहुवचन पदस्य एक वचन पदम च लिखत। एक वचन पद को बहुवचन पद में और बहुवचन पद के लिए एक वचन पद लिखें। तो यहाँ पर कुछ पद दिए हैं, अगर ये एक वचन में है तो इसे बहुवचन में लिखना है, बहुवचन में है तो इसे एक वचन में लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर है सह, सह क्या है, एक वचन है, सह तौ ते, तो इसका बहुवचन हो जाएगा ते। इसी तरीके से यहाँ पर है ताह, तो ये बहुवचन है, इसका एक वचन हो जाएगा सा। त्वम, त्वम ये एक वचन है, इसका बहुवचन हो जाएगा यूयम। त्वम युवाम यूयम, यहाँ पर हो जाएगा यूयम। अगला है एताह, ये बहुवचन है, इसका एक वचन हो जाएगा एषा। यहाँ पर है तव, ये एक वचन है, इसका बहुवचन हो जाएगा युष्माकम। फिर यहाँ पर है अस्माकम, ये बहुवचन है, इसका एक वचन हो जाएगा मम। अगला है तानी, ये बहुवचन है, इसका एक वचन हो जाएगा तत्। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने पाठ नौ का अभ्यास कार्य पूर्ण कर लिया है। होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें और साथ में चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.